नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस्टेडी फोर्ट सीवल दिप्सेश में इस वाले वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि करेंट अफेर कितना पढ़ना चाहिए UPPSC 2020 के प्रिलिम्स के लिए बीओ का 2019 वाला एक्जाम जो 16 अगस्त को होने वाला है और आरो 2016 का जो री एक्जाम होने वाला है आपको तेरह सी दपर को इन तीनों के लिए कितना कितना करेंट अफेर कहां कहां से पढ़ना चाहिए सब कुछ सबसे पहले बात करते हैं UPPSC 2020 प्रिलिम्स एक्जाम ये वाला एक्जाम होगा 11 अक्टूबर को आपको पिछले एक साल के करेंट अफेर पढ़ना चाहिए यानि कि आपको करीबन 1 अक्टूबर 2019 से लेके टोटल 30 सितंबर 2020 तक करेंट अफेर पढ़ना चाहिए लेटेस जो 9 महीने हैं यानि कि 1 जनुरी 2020 से लेके सितंबर 2020 तक के करेंट अफेर पे जदा फोकस करना चाहिए तो यह हो गया UPPSC 2020 के प्रिलिम्स का करेंट अफेर बी यो की बात करें अगर तो 16 अगस्त को ये पेपर है लेकिन पहले ये 23 मार्ट को शेडूल था और ऐसी possibility बिल्कुल हो सकती है कि पुराना वाला पेपर ही उठा के दे दे लेकिन ये भी हो सकता है कि ना दे तो इसलिए रिस्क ना लो मेरे हिसाब से आप क्या करिएगआ मैं आपको एक दो पापा उडीओ दोंगा इसके ठीक है एक पापा उडीओ दोंगा सॉरी इसमें क्या है आपको बीयो में वह उसे पढ़ना कब से कब तक चीह ये समझे बीयो में 16 अगस्त को एक्जाम है ठीक है आप कम से कम जुलाई 2020 के एंड से पीछे जाते हुए पीछे जाते हुए जून 2019 से करेंट अफेर पढ़ना चालो करिए क्यों इतना मैं रिकमेंट कर रहा हूँ क्योंकि माल लिजी अगर वही वाला पेपर आ गया तो 22 मार्च या 23 मार्च को था पहले तो पहले वाला जो पेपर बना होगा वह फरवरी 2020 जनवरी 2020 और उससे पीछे जाते हुए करीबन 6-7-8 महिने का अगर करेंट देखें गो तो जून 2019 से सम्भावन बन सकती है थीक तो करेंट अफैर्ट की वन कप से कप पढ़ना चाहिए जुन 2019 से लेके आपको पढ़ना चाहिए ये जुलाई 2020 तक का का नुटल करेंट आफैर्ट परना चाहिए इतना रिकमेंडेड है मैं रिस्क मत लो क्योंकि बीयों में competition बहुत ज़्यादा है रिस्क लोगे फालतु में अच्छे खासे question आएंगे उसमें करेंटेफेर के 12-15-18-20 तक उम्मीद है क्योंकि economy भी तो उसी में है तो काहे के लिए भगया ही इसमें risk लो इसलिए आप आराम से पढ़िये इसको और tension वाली बात नहीं स्टेडी फॉर्टिविल स्टेश है ना आपके साथ आपको एक पापा वीडियो मैं दे दूंगा भी बीयों का अभी बन रहा है उसके लिए मैं क्या कर रहा हूं जून 2019 जुलाई 2019 अगर 2019 सितंबर 2019 और अक्टूबर 2019 पांच महीने का ये करेंट अफेर वन लाइनर के फॉर में बिल्कुल चोटे चोटे वीडियो के फॉर्म में मैं इसको बनवा दे रहा हूं और आपको पूरा पापा वीडियो दे दिया जाएगा आपको कब से कब तक जून 2020 से पीछे जाते हुए जून 2019 तक का एक तो आप यह देख लिजेगा और जुलाई मंत का जो मंतली वाल किया है अभी तक जो पिछले तीन-चार सामनों में जितने भी एक्जाम होते हैं सारा करेंट अफेर इस्टिडी फॉर्ट सिवल से जाता है भाईया इतना कर लो आराम से जो है सारी करेंट वेर करके आओगे कोई बहुता ही एक्तम जो है मूड खराब होगे एक्जामनल का क पूड लिया कि उगांडा में कोई किसी के साथ भाग गया था तो फिर बात तरला गए लेकिन नॉर्मल करेंट अफेर पूछे तो फिर आप आराम से करके आओगे बीयों के लिए एक पापा वीडियो मिल जाएगा उसमें जून 2020 से लेके नवंबर 2020 तक का बहुत डिटेल म दिया हुआ है लेकिन जून 2019 से लेके एक्टूबर 2019 का शौट में जो मोस्ट इंपोर्टेंट वाले नोट से वह अले दिये हुए है इत्ता पढ़ने ना हो जाएगा आरो के भी बात करें अगर आरो 2016 13 सितंबर को है मेरे जाब से आपको इसमें अगस्त एंड 2020 तक का करेंट से कब तक का एक जनवरी 2020 से लेके अगस 2020 एंड तक का ठीक है यानि कि 31 अगस 2020 तक का तो बहुत अच्छे से रट के चवा के पीक एकदम उतार लो या आप पे वाला और पिछले जाते हुए करीब नॉमबर दिसंबर 2019 का और देख लीजे इतने में हो जाएगा आरो का ठीक ह आप मंतली जाके इस प्लेइस में देख लो जो नीचे दी हुई है डिस्क्रिप्शन में ठीक है और अक्टूबर वाला जो वन लाइनर आएगा वह भी इसी में जोड़ दूँगा देखें वन लाइनर के छोटू-छोटू पापा चोटी-छोटू वीडियो बनाएंगे व 1 जनुरी 2020 से लेके सितंबर दोजेर विश तक का। ku dois जादा फोकस आरॉए में कहा करना है एक जनुरी 2020 से लेके अगस्द दो जार वीश तक का विएओ में जादा फोकस कहा करना है विए यो पा को जादा प्रीए है चाहें आप इसको मंतवाइस देख लो चाहें आप इसको जो पापा वुड़ी वाला लेकिन होड़ जोड़ देना sinn die अ और एक आजाएगा आपका यूपी पीसे 2020 के प्री लिंज कर इंटेफिर का जैहिन फ्री चैनल को तुरण सब्सक्राइब कर लिजेगा और हमारे फ्री वाले टेलिग्राम को जरूर जान कर लिजेगा